राजननगाउं शहर की वेस्ट तम जोराहे बाल गोविन चौक में बीती राथ एक जुवारी ने सिर्फ 250 रुपए की उधार नहीं चुकाने पर एक युवक की धारदार हत्यार से हत्या कर दी बसंतपूर पुलिस ने वारदात की 12 घंटे की भीतर आरोपी को गिरफतार कर हत्यावे प्रयूक से खुन से रंगेश चाकू को रानी सागर के जारियों के पास से जब्त कर लिया है पुलिस रिकॉर्ड में आरोपी पुराना बदमाश बताय गया है बिति गुरुबार की दर्मियानी रात राजननकाओं शहर के दुर्गा चौक और बाल गोविन चौक के भी शहर के पठान पारा निवासी आरोपी अमन उल्ला उर्फ एहमाद हुसेन ने दुर्गा चौक निवासी लगभग 25 वर्षी आसिफ खान की गला रेत कर हत्या कर द CCTV फोटेज की आधार पर पुलिस ने सुबह आरोपी को हिरासत में ले लिया इस हत्याकान को लेकर बसंतपूर थाने की टियाई राजस साहू का कहना है कि बीते वर्ष तास खेलते समय 250 रुपए के लेंदिन को लेकर दोनों में विवाद हुआ था इसी पुरानी रंजिस के चलते आरोपी अमन ने आसिव की हत्या कडा ली जिसको पुलिस ने पगड़ ली है और अगरिम का रही है लगबख एक वर्ष पूर्व आसिव खान और अमन के बीच पैसे के लेंदिन को लेकर मारपिट हुई थी जिसमें आसिव ने अमन की पिटाई भी कर दी थी मारपिट की घटना के बाद आसिव से बदला लेने की निया से अमन ने मौका देखकर आसिव की उपर प्राण घा तक हमला कर दिया जिससे आसिव की मौत हो गई पुलिस ने आरोपी अमन को गिरफतार कर लिया है और पूरे मामले की जांच प्रारम कर दी है ग्रेंडी सीन निउस के लिए राजनांद गाउं से हफिस खान की रिपोर्ट